सुन्दरता हर प्रकार और अकार में आती है आतम विश्वास और प्रतिबा को जीरो फीगर की जरूरत नहीं होती बात करें फैशन इंडस्ट्री की तो पहले फुल फीगर लोगों के लिए यहां कोई जगा नहीं थी पर समय के साथ इंडस्ट्री बदल गई है आज की बात करें तो इंडस्ट्री में प्लस साइज फैशन मोडलिंग को बड़ावा देने के लिए दक्षा डिजिटल्स और हदीब अरोडा एनोवेटर मिस प्लस साइज नौर्थ इंडिया 2017 का आयोजन करेंगे मिस प्लस साइज नौर्थ इंडिया का एक ऐसा इवेंट है जो प्लस साइज लड़कियों को उनकी सुनगरता और टैलेंट दिखाने के लिए भैतरीन स्टेज देगा इस इवेंट के ओडिशन 9 एप्रेल को दिल्ली, 15 एप्रेल को जलंधर, 16 एप्रेल को लुध्याना, 17 एप्रेल अम्रिट्सर, 19 को पत्याला, 21 को शिमला और 22 एप्रेल को चंडिगड में होंगे ब्रेटिश एशिया की पहली प्लस साइज मॉडल बिशंबरदास जो की उन्हें मिस प्लस साइज इवेंट की ब्रैंड इवेसिडर बनाया गया है हरदीर अरोडा, इनोवेटर के ओनर ने कहा कि फैशन इंडस्ट्री ने करवी ब्यूटीज को अपनाना शुरू कर दिया है हमारी रोल मॉडल बिशंबरदास इस बदलते वक्त का उधारन है हम पूरे नॉर्थ इंडिया से सभी प्लस साइज लड़कियों को नमंतरन देते हैं कि वो इस स्टेज पर आएं और ये साबित कर दें कि वो सुन्दर है और ये दुनिया उनका मंच है तो बेसिकली हम लोग एक प्लस साइज पेजन्ट कर रहे हैं जो प्लस साइज गर्ल्स और लेडिस के लिए है इसमें मिज प्लस साइज नॉर्थ इंडिया 2017 जिसमें मैरे और अनमैरे फोर बोथ लेडिस और गर्ल्स के लिए है इसमें हमारे शो की जो ब्राइंड इमेस्ट है वो विशंबरदाज जी है she's a first Asian plus size model और हमारे शो की जो title sponsor है वो है Shweta Mustard Oil और Mifco हमारे co-sponsors है तो इसमें basically हम चाहरे हैं कि जो plus size girls या ladies हैं जो वो सोचते हैं कि हमारे लिए कोई भी events यह या हमारे लिए कोई भी opportunities नहीं हैं, हम उनके लिए एक opportunity लेकर आए हैं, तांकि वो अपना जो भी उनका talent है या हुनर है, वो उसमें करें, इसमें हम उनको three days का grooming session देंगे, जिसमें उनको बताया जाएगा कि कैसे how to wear the dresses, how to handle all the situations और उनको groom उनकी personality development की जाएगी, तो उसके अलग अलग celebrities आएंगे उनको groom करने के, उनको tips देने के लिए उनको workshops लेंगे, उनकी अलग लग कुछ हमारे hair zones में आएंगे, कुछ हमारे dietations आएंगे, उनकी zumba classes होएंगी, different different zone उनके three days में day and night चलते रहेंगे. Mrs. India, Worldwide 2014 की विजेता अमन गरेवाल ने कहा कि Miss Plus Size लड़कियों के लिए एक आशर जनक platform है, इससे ये सावित होता है कि समाज हमारी प्राक्रतिक रूपरंग से जादा हमारे हुनर को एहमियक देता है, वैसे भी करवी होने आजकल काफी इन है, लड़कियों को इस मंच पर ज प्राइस, North India, which is happening in May. I think they've just started with the registrations and auditions भी होने है, so I'll be there for the finale jury and this pageant is actually for plus size girls as well as women and because भी जिस तरह से ब्यूटी का पंसेप जो देखा रहा है कि Slim होना बहुत जरूरी है, ये माना जाता है, but I feel that's not everything, it's your entire personality, what you are from within is more important than your outside beauty. And this may be that size doesn't matter, so if you're otherwise a very good personality and you are confident and you are talented, so I'm sure you'll be doing very well and there are lots of opportunities इसके बाद, like in films, in serials, in advertisements, because आजकल जितने movies भी जो बन रही है, बहुत रही है, and realistic look उस में चाहिए, so you don't have to actually shed weight, go on a diet to be there, you know, if you're talented, you'll be there without doing all that, so that is the entire concept. Fit होना, as per me, it's not being slim, that's like a very wrong notion, which people feel ki, you know, slim है तो fit है, अब slim है अब 5 किमोटर अगर नही दौड पारहे हैं, चल भी नही पारहे हैं, तो तो दिन, there's no use, you know, fitness is eating healthy, doing good exercise, and keeping a healthy body, where you have stamina, you can work the entire day, you can travel, you can do, I mean, जो भी आप अपनी लाइफ भात अच्छे से अगर आप एप एगर आप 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 रहे हैं, because your body is, you're not falling sick, you're not feeling tired, so for me, I think that is fitness, and that fitness will only come if you're eating well, you're eating a healthy diet, and you're exercising, and you're happy, you have a happy state of mind, that is very important, so we are kind of promoting all that. Punjabi actress Mehreen Kalika ने कहा कि, भगवान ने हमें ये body दी है, और हमें हर तरह से इसका आदर करना चाहिए, प्लस साइज लड़कियों के लिए इस तरह का मंच होना चाहिए, जिससे वो दिखा सकें, कि वो किसी से भी कम नहीं है, और आतम विश्वास से भरपूर हैं, मिस प्लस साइज एक कोशिश है, सभी लड़कियों के भीतर छुपी आतम शक्ति को जगाने की, इसमें कि यही कहना है कि अभी सभी जो यूथ है, जो है वो एक लीन के पीछे भाग रहे हैं, कि हांजी, फिटनेस का उन्हें प्रॉपरली नहीं मालूम, कि कुछ भी बस पतले दिखना है, पतले दिखना, तो वो बहुत अची चीज है, इंडियन, प्रॉपर इंडियन लुक में वो आई, और विद्या बालन जी उसी की एक्जांपल है, पंजाबी में मेरा जो स्टार्ट हुआ, वो 64 का प्रियॉडिक पीरियड दिखाया गया, तो उसमें भी सेम मुझे बोला गया कि आपको शुवो करो, so this is not a part of a modernity, actually यह हमारे यूथ को पता होना चाहिए, बताना चाहिए, इसके थूप अचल जाएगा, कि सिरफ लीन होना, दिखना is not a fitness, so fitness जो है वो healthy होकर भी, अपना plus size होकर भी fit रह सकते हैं, healthy plus size भी होता है, और इससे भी opportunities मिलती हैं, यह नहीं कि आप पतले हो लीन हो, तभी खूबसूरत लगोगे, तभी आपको कोई आगे इंडस्ट्री में चांस मिलेगा, so this is not the thing, इसी को प्रूव करेगा यह, hope so, healthy होना exercise है, डाइट है, अच्छी लो, junk food avoid करो, बस यहीं है, अच्छा खाओ घर का भी कर ये नहीं कि proper fruit juice पर ही हो जाओ जी, खान घर का खाना छोड़ दो, डाल, रोटी सब छोड़ दो, exercise भी करो, योगा जो भी है, cycling किसी को running अच्छी लेगते है, किसी को jogging अच्छी लेगते है, cycling करो, कुछ भी करो, योगा करो, वो खापी कर वो चीज़े करो, शो को sponsor किया है Shreta Mustard Oil ले, और इसके co-sponsor है Mifco, The Diet, Expert और Kitty B, event की official website है, कैमरामेन बलविंदर आर्या के साथ Bureau Report National Buzz के लिए,